हम उत्तराखंड के पहाड़ी गांव कोटी मैचक में आगे बढ़े तो हमें कुछ अन्नदाता अपने पशुधन की सेवा करते हुए दिखे। गांव के छोटे-छोटे किसान अक्सर अतिरिक्त मुनाफा, दूध, दही, घी के लिए अपने घरों में पशुधन जरूर रखते हैं। हमने इन किसानों से पहाड़ की जिंदगी कितनी बदली, गांव में विकास कितना पहुंचा, कुछ ऐसे ही सवालों के जवाब जानने के लिए बातचीत शुरू की।
उत्तराखंड देहरादून में हूँ और देहरादून में रहने वाले किसानों के जीवन को, उनके विकास को समझने की कोशिश कर रही हूँ। मुझे लग रहा है कि बहुत कुछ बदलाव हो गया, पहले ऐसा सब कुछ था नहीं। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
हाँ जी नमस्कार जी। राजपाल सिंह सोलंकी।
अच्छा सोलंकी साहब, पशुपालन भी यहाँ पर होता है?
हाँ जी।
यहाँ पे एजुकेशन कैसा है, पढ़ाई कैसी है?
ठीक है जी, यही है पास में ये इंटर कॉलेज है, हॉस्पिटल है, पशु हॉस्पिटल अलग है और वैसे भी अलग है।
खेतों में क्या क्या लगाते हैं?
ये अभी इस वक्त जो है गेहूँ, चना, मसूर और साग, जौ, जई और आपके अभी जो हमारे सब्जियां वगैरह हैं, लहसुन, प्याज आदि आदि लोग हम लोग लगा लगा रखे हैं।
अच्छा, सीजन में कितनी खेती ले लेते हो? दो सीजन की?
तो कोई पानी होता तो तीन भी ले लेते हैं, वैसे दो भी पानी की वजह से
दो ले लेते हो, कम पानी में भी।
कम पानी में।
देहरादून की बात करूं, आपके खेतों की बात करूं तो मार्केट कहाँ है आपका यहाँ से?
मार्केट तो मैडम देहरादून ही पड़ता है मेन तो, वैसे छोटा सा मार्केट वाला है यहाँ पे,
देहरादून क्या कितना दूर है यहाँ से?
ऐसे लगभग पच्चीस किलोमीटर दूरी पे।
तो इतना दूर नहीं है ना, ये तो आधे घंटे का रास्ता है, मतलब आपसे कोई ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर भी नहीं है। तो आधे घंटे की दूरी पर आपका अगर मार्केट है, बड़ा मार्केट है, मंडियां है, सुविधा मिल रही है मंडियों की जी?
बड़ा मार्केट है जी, मंडियाँ हैं जी। हाँ बिल्कुल मिल रही है जी। हाँ जी
इंटर कॉलेज आपके गांव में ही है, हॉस्पिटल पशुओं का आपका गांव में है, मैं देख रही हूँ, पोस्ट ऑफिस आपके गांव में है। अच्छा, गांव में खेती की आपने ये बात की है, तो हमारी महिलाएं यहाँ खेती के अलावा और क्या करती है? सिलाई बुनाई करती
बिल्कुल करते हैं मैडम।
उत्तराखंड के पहाड़ी गांव में कभी मूलभूत सुविधाओं के ना होने से यहां जिंदगी किसी चुनौती से कम नहीं थी। खेती किसानी को बढ़ावा देने के लिए अलग-अलग विभाग जी जान से जुटे हैं, जिससे हमारे अन्नदाताओं की जिंदगी संवरने लगी है।
मेरा नाम विक्रम सिंह रावत, ग्राम कंडोगल और पोस्ट ऑफिस थानो। इस समय हमारे पास गेहूं की फसल थी, जैसे तो गेहूं, चना, मसूर, सरसों, जौ, जई, ये फसलें हमने उगाई हैं और हम खुद स्वयं खेती करते हैं। इसके साथ साथ में हम अपना ये प्याज हो गया, लहसुन हो गया, राई राई मे, मेथी, पालक, मतलब किचन गार्डन पूरी कर अपनी करते हैं। बाकी अपने पास में नज़दीक में इंटर कॉलेज भी है, होमगार्ड का ऑफिस भी एकदम लगा हुआ है, सरकारी हॉस्पिटल अपने पास ही है और अपनी कोऑपरेटिव सोसाइटी है, पशु हॉस्पिटल भी अपने नज़दीकी है सब।
हमारी यात्रा आगे बढ़ी तो कुछ किसान भाई इस ट्रैक्टर के पास मिल गए। बातचीत में किसानों ने बताया कि मूलभूत सुविधाओं के होने से जहां उनकी जिंदगी सरल हो गई है, तो वहीं कृषि विज्ञान की तरफ से मिलने वाली नई तकनीकी, कृषि किसान को लेकर चलाए जा रहे जागरूकता अभियान, जरूरी सहायता मिलने से अन्नदाताओं की जिंदगी में बड़ा बदलाव आया है।
नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार नमस्कार जी। हरीशचंद।
अच्छा हरीशचंद जी, मैं यहाँ से निकल रही थी तो मैंने देखा इंटर कॉलेज मेरे सामने नज़र पर थी, तो लगा मुझे आपके गांव और आपके घर आ जाना चाहिए। कितना परिवर्तन हो गया है, कितना बदलाव हो गया है?
बहुत बदलाव है, बहुत खेती में, पशुपालन में, पढ़ाई लिखाई में, हर चीज़ में बदलाव।
अब बदलाव कैसे देखते हैं?
जैसे अब पहले हमारे पास साधन नहीं थे, अब साधन है काम के। बिजली की मशीन है कुट्टी काटने की, जैसे हमारे पास और मशीन है गेहूँ उगाने की वगैरह, हल वगैरह, ये सभी चीज़ें।
किसानों के लिए बात होती है?
हाँ होती है जी, बिल्कुल। हमारे इस गांव में कृषि विभाग खुला है, भूमि संरक्षण वाले हैं, कई चीज़ें हैं बहुत। हॉर्टिकल्चर है।
अच्छा, राष्ट्रीय बागवानी की भी मदद मिल जाती है?
हाँ, राष्ट्रीय बागवानी।
बागवानी कितनी होती है यहाँ पर? सब्जियां, फल फूल होते हैं?
हाँ लगाते हैं, जिन जिनको बेचारों को शौक है वो लगाते हैं खूब।
अच्छा,
हाँ अच्छी सब्जी होती है, लौकियाँ, तोरियाँ सब वगैरह।
आम, कटहल, लीची।
और मशीनरी में क्या क्या बदलाव आ गया?
मशीनरी
पहले जहाँ हाथों से खेती होती थी और आजकल?
तो अब ये ट्रैक्टर आ गया और एक हाथ का ट्रैक्टर है, हाथ वाला जो है उससे भी चलता है काम। बढ़िया वो है बदलाव। बस एक बैल बैल चले गए बस।
अच्छा, <laughs> यानी कि पुराना जितना भी था वो अब नए में परिवर्तन हो गया, बैल चला गया, हाथों से नया हो रहा है,
पहले तो हमने बैल चलाए, अभी तक दो चार साल पहले हम छोटे छोटे बैलों से वो खेती करते थे, पर अब मतलब दो चार साल से इतना बदलाव आ गया कि अब हर खेत में हम छोटे छोटे ट्रैक्टर ले जा सकते हैं और हाथ वाले भी हैं, जहाँ बड़ी खेती की ज़मीन है वो बड़े ट्रैक्टर बड़े ट्रैक्टर से काम कर रहे हैं। और ब्लॉक से जो है मतलब मोदी जी के राज में इतने वो हो गया कि मतलब जो हर छोटी छोटी चीज़ें मिल रही हैं, जैसे आटे गांव में समूह द्वारा आटा चक्की होगी और कुट्टी काटने की मशीन होगी और जी मतलब छोटे छोटे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक वो हैं, बहुत चीज़ें मिल रही हैं।
यानी कि मशीनी युग आ गया है।
मशीनें होगी।
अच्छा, अगर ये मशीनी युग आ गया है जिसे मशीनीकरण कहा जाता है, समय तो बच गया है, जीवन में अब तरक्की हो रही है या नुकसान हो रहा है?
नहीं, तरक्की हो रही है मैडम, बहुत कुछ हो रहा है, तो बहुत बदलाव आ गया।
आपकी मुस्कान कह रही है कि वाकई में बहुत बदलाव हो गया।
ना ना बदलाव आ गया अब तो सारा। अब जो हमें पहले फ़ोन हमें भी नहीं आते थे, हम ऐसे सोचते थे कि कॉल।
करके हम उसको अब बटन दबाना आ गया। अब बच्चे बच्चे हमसे आगे और निकल गए। अब मतलब हमें हमें जो है पॉल ऐसे सुनते थे पहले वो लंबी केड़ी वाले कि इसमें कहाँ से सुने, कैसे बटन दबाएं, और आज जो है अब वो बिल्कुल ऑनलाइन पेमेंट हो रहा है।
अच्छा, गांव में कोई समस्या नहीं?
समस्या तो अब ये तो मैडम
जैसे मैं रोड की बात करूं कि पहले तो मैं देख रही थी पहाड़ों में कहीं जाने की जगह ही नहीं मिलती थी।
नहीं नहीं, अब तो मैडम अब रोड है हर जगह, छोटी छोटी गाड़ियाँ जा रही हैं। अब बड़ी तो हर जगह एकदम तो नहीं है, पर धीरे धीरे पी डब्ल्यू डी उससे वो भी बना रहे हैं सरकारी विभाग, मतलब पीने का पानी मतलब चल रहा है।
पीने का पानी?
गर्मियों में तो थोड़ा हर जगह थोड़ा बहुत दिक्कत होती है, गर्मी है। लेकिन
अच्छा, पशुपालन से दूध का व्यापार भी होता है?
जी होता है मैडम।
होता है।
जी।
तो देखिए कितना बदलाव हो गया इनके जीवन में, और जो पहले कुछ नहीं आता था वो आज सब कुछ इसलिए कर जाते हैं क्योंकि मशीनीकरण का युग आ गया है। तो देखते हैं और हमारे कितने किसान भाई हैं जो पहाड़ों में रहने वाले, देहरादून के आसपास बसे हुए गांव के किसान जो है उनके घर कितनी चीज़ें पहुंच पाई हैं, उनके घर कितना विकास पहुंच पाया है। विकास के मायने देखिए ऐसे देखे जाते हैं कि स्कूल की सुविधा होनी चाहिए, पीने का पानी होना चाहिए, बिजली समय पर आनी चाहिए और सड़क होनी चाहिए। उसके बाद तो पगडंडी से चलते चलते हमारे किसान भाई शहर तक पहुंच ही जाते हैं।